पाठ छत्तीस, चित्र वर्णन। मेला देखना किस किस को पसंद है? मुझे हस्तशिल्प मेला जाना पसंद है।
मुझे विज्ञान मेला पसंद है।
इसका मतलब सबको अलग अलग तरह के मेले देखना पसंद है। अच्छा बच्चों अब इस चित्र को देखें और इसके बारे में जानें। यह चित्र एक बड़े मेले का है। यहाँ हम कितने लोगों को देख सकते हैं जो मेले में घूमने आए हैं? बीचों बीच हम एक बड़ा सा रोलर कोस्टर देख सकते हैं। ज़ाहिर सी बात है, मेले में बहुत भीड़ भी है। लोग बहुत मज़े करते दिख रहे हैं। मौसम भी बहुत सुहाना है। कुछ करीब से देखने पर पता चलता है कि सामने ही एक रेस्टोरेंट है, जिसके सामने काफ़ी लोग खड़े हैं। चित्र के एकदम सामने एक जोड़ी शीतल पेय ग्रहण करती हुई दिख रही है। तस्वीर के दाहिने ओर एक खाने की दुकान है। बाईं ओर भी एक छोटी सी दुकान है। चित्र के बीच में एक आदमी छोटे से बच्चे को लेकर जा रहा है। किसी चित्र को देखकर मन में आए विचारों को अपनी भाषा में लिखना ही चित्र वर्णन होता है। अतः हम कह सकते हैं, किसी चित्र में दिखाए गए दृश्य, वस्तु, वातावरण, स्थान आदि का अपने भावों के अनुसार वर्णन करना चित्र वर्णन कहलाता है। चित्र वर्णन में ध्यान रखने योग्य कुछ मुख्य बातें। चित्र वर्णन करते समय निम्नलिखित कुछ बातों का ध्यान अवश्य रखना चाहिए। चित्र को ध्यान से देखकर उस पर गहराई से विचार करना चाहिए। चित्र वर्णन में चित्र में दिखाई गई वस्तुओं की केवल गिनती नहीं करानी चाहिए, बल्कि उनका अपने देश, समाज और परिवेश से जो संबंध है, उसे भी बताना चाहिए। व्यक्ति या प्राणी के हाव भाव के आधार पर उसकी विशेषताएँ भी बतानी चाहिए। प्राकृतिक दृश्यों के वर्णन में अपनी कल्पना का भी कुछ प्रयोग किया जाना चाहिए। चित्र से अलग किसी बात का वर्णन नहीं करना चाहिए। चित्र में दिखाए गए विषय के अनुकूल शब्दावली का प्रयोग ही करना चाहिए। चित्र वर्णन के कुछ उदाहरण पढ़िए। दिया गया चित्र रंगों और मस्ती के त्योहार होली का है। बच्चे, बूढ़े, जवान सभी होली के रंग में रंगे हुए हैं। बच्चे एक दूसरे पर पिचकारी से रंग डाल रहे हैं, नाच रहे हैं, भाग रहे हैं। पुरुष अपने बुज़ुर्गों के चरणों पर रंग लगाकर आशीर्वाद ले रहे हैं। एक दूसरे को गुलाल लगाकर गले मिल रहे हैं। लो भाई, गुजिया और ठंडाई भी आ गई। सब ठंडाई का आनंद लेंगे। होली तो है ही खुशी और उल्लास का त्योहार। यह किसी महानगर के चौराहे का दृश्य है। उफ, आने जाने वाली गाड़ियों और बसों का मेला लगा है। लोग सड़क पार करने के लिए प्रतीक्षा कर रहे हैं। लाल बत्ती हो गई है। गाड़ियाँ रुक गई हैं। एक बूढ़ी महिला अभी भी खड़ी है। स्कूल जाता एक लड़का उसका हाथ पकड़कर जेब्रा क्रॉसिंग से उसे सड़क पार करा रहा है। अच्छा लड़का है ना?